हम अपने प्रयासों के बावजूद कुछ किसानों को समझा नहीं पाए।
अगर कोई आपके पास आए कुल्हाड़ी लेकर, आपके पैर में और सिर में कुल्हाड़ी मारना चाह कि आपके लिए फ़ायदेमंद है और हम मने करें और वो कहें कि आप समझ नहीं पाए, अरे तो कुल्हाड़ी जो हमें मार देगी हम उसको समझेंगे कैसे?
ये तो थोपे गए कानून थे तीन कृषि कानून, इनसे किसान के हालात में के सुधार हो जाएगा ये तो सोचना भी अकल्पनीय है।
किसान कह रहे हैं ये तो कानून उन्होंने मांगा ही नहीं था, उनके लिए आया। लेकिन भारत के जो कि कृषि प्रधान देश है, वहाँ लंबे समय से कृषि सुधारों की बात की जा रही थी, मंडी से लेके एमएसपी तक में अमेंडमेंट कानून बनाने की बात की जा रही थी। इस कानूनों की वापसी से क्या किसानों को कुछ मिलेगा या सिर्फ ये आंदोलन की एक विजय है?
ये आंदोलन 700 किसानों की शहादत के बाद कृषि कानून वापस हुए हैं, तो किसान इस दर्द को भी नहीं भूल पाएंगे कि हमारे 700 किसान भाइयों की शहादत इन कृषि कानूनों को वापस कराने में गई है। और न्यूनतम समर्थन मूल्य पर कोई बात भारत सरकार के द्वारा नहीं की गई। बिजली अमेंडमेंट बिल जो ये लाना चाहते हैं उस पर कोई बात नहीं हुई। ये तो बड़े मुद्दों की बात है। अगर हम छोटे-छोटे मुद्दों की बात करें, गांव ग्रामीण की बात करें, तो आज उत्तर प्रदेश के अंदर आज भी वर्तमान समय में 1000 करोड़ रुपए से ज़्यादा बकाया है। शामली जनपद में अकेले जो कृषि मंत्री अपने सुरेश राणा जी हैं, उनकी शुगर मिल है थाना भवन, उस शुगर मिल पे अकेले शुगर मिल पे 200 करोड़ रुपए बकाया है। तो ये हालात है किसान के। और बिजली के बिल जिस तरह से बढ़ाए गए हैं, छुट्टा पशुओं की समस्याएं हैं।
तो जो मुद्दे आपने गिनाए, चाहे वो गन्ने का बकाया हो, चाहे वो छुट्टा पशु हो, बिजली का बिल हो या जो और है, इन सबको ये सब चुनाव में आगे नजर आएंगे?
नहीं, बिल्कुल चुनाव में नजर आएंगे। जिस महंगाई से देखो, आज बिजली के बिल से आप ले लें, गैस के सिलेंडर से ले लें, आप ए से लेकर जेड तक किसी भी तरह से ले लें, हर चीज़ पर महंगाई जिस अनुपात में बढ़ी है उस अनुपात में किसान की फसलों के दाम जब तक तय नहीं होंगे तब तक किसान की समस्याओं का समाधान नहीं हो सकता। और ये बड़े मुद्दे हैं।
जो काम जरूरी थे वे नहीं हो सके इस एक साल में, पर लड़ाई बड़ी थी, हमें ये लड़ना जरूरी था। हम घर बार छोड़कर पहले ये लड़ाई लड़ेंगे। और इस लोकतांत्रिक देश में अगर एक साल लड़ाई लड़नी पड़ जा देश के किसानों को, तो उस देश में रहने का या इस देश की सरकार को अब यहाँ वर्तमान में रहने का कोई अधिकार नहीं है।
सरकार तो आप ही लोगों ने चुनी है।
अरे चुनने के बाद खराब निकल गई, उसका क्या करें हम? चलो हमने चुनी, ये कह रहे हैं कि हमने वोट नहीं दी, पर हमने चुनी, देश ने चुनी, और वो खराब निकल गई, वह कारपोरेट के यहाँ बिक गई, हम क्या करें? आप बताओ किसान का क्या दोष है इसमें? और ये अपनी मन मर्जी के बिल थोपेंगे क्योंकि इन्हें वहाँ से फंड चाहिए कारपोरेट घरानों से, तो नुकसान तो जो है देश का हो रहा।
आज क्यों ये क्षमा मांग रहे? एक साल पहले मांग लेते जब आंदोलन स्टार्ट होया, जब भी कहते बिल में खामी है आप चेंज करवा लो, इनमें कुछ वो करवा लो, पर नहीं, अब इन्होंने वापस लिए। किसान ने बहुत कुछ खो दिया, उसके लिए क्या सोच रहे?
खेती में बदलाव तो सरकार तो नहीं लगता कुछ करेगी, लेकिन हम लोगों को तो बदलाव करना पड़ेगा, ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। अभी एक साल से यहाँ बैठे हैं, पिछली बार अब की बार भी फसल बहुत कमज़ोर है। तो अब सरकार लाभकारी मूल्य दे दे फसल का, यही बस हो सकता है, नहीं तो किसान तो अपना मेहनत कर ही रहे हैं, करते रहेंगे आगे भी।
हमें तो जो हमारा खर्च खेती में मेहनत के साथ होता है उसका लाभकारी मूल्य मिले तो हमें जो है कुछ खेती में करने में मज़ा आएगा और लोग खेती की तरफ जाएंगे। नहीं तो खेती छोड़ के भाग रहे हैं लोग, मजबूर हो रहे हैं कि क्या करें, नुकसान है, जीवन भी अपना व्यापन नहीं कर पा रहे ढंग से।
अभी जो मंडियों के अंदर जब किसान जाता है तो वो कहते हैं कि भाई मूंग मोट बारिश हो गई, ज़्यादा ख़राब हो गए, हम तो इतना ही रुपया देंगे। जब कॉन्ट्रैक्ट farming में आ जाओगे आप तो कंपनी डिसाइड करेगी रेट। जब एमएसपी गारंटीड कानून ही नहीं है तो वो कैसे दे देगी उनको मूल्य? वो जब मन मर्जी है वैसे देगी और फिर उसके लिए सुनवाई कहाँ एसडीएम। तो एसडीएम तो आप हरियाणा का एसडीएम को देखा है ना, सर फोड़ देंगे। तो वही एसडीएम तो है पूरे देश के अंदर, जुडिशरी में तो आप जा नहीं सकते कानून में तो।
कर्जे में डूबते जा रहे, घर की संपत्ति बेचते जा रहे और तेज तरक्की कर रहा।
देखेंगे जो लोग पहले जानते नहीं कानून क्या है, किस तरफ जा रहा है, कहाँ फ़ायदा है, कहाँ नुकसान है, इस डेढ़ साल में उन्होंने वो सिर्फ सारे अध्याय पढ़ लिए हैं, सारे वो संविधान की धाराएं पढ़ ली हैं और साथ में ये भी जान लिया है कि नफ़ा नुकसान क्या है। और जैसा बहुत सारे लोग बता रहे थे, वो बोलना सीख गए हैं, अपनी बात को गंभीरता से रखना सीख गए हैं। अब तो ये भी कह रहे हैं कि उन्होंने सरकारों को हराना सीख लिया है।